सो बेसिकली यहाँ पे boat की lunar pro LTE आने वाली है और मैं कुछ चीज़ें आपको इस वीडियो में बताऊंगा जो आपको ध्यान में रखनी है बाय करने से पहले, ठीक है। एंड मे बी बहुत सारे लोग ऑफेंड भी हो सकते हैं कि मतलब मैं बहुत ज़्यादा इस वॉच को वो कर रहा हूँ, क्रिटिसाइज़ कर रहा हूँ, बट uh, ये करना ज़रूरी है। एंड उसी के साथ साथ गाइज इसका कॉम्पिटिटर डायरेक्टली मतलब noise और इसका boat की lunar pro LTE का uh, आपका मिल जाएगा सैमसंग की watch four classic LTE watch, जो गाइज डेफिनेटली एक्यूरेसी चाहते हैं तो स्ट्रेट अवे मैं आपको बोलूँगा ना ही boat ना ही noise ना ही फायरबोल्ट, सीधे आप बाय कर सकते हैं सैमसंग की वॉच 4 classic LTE के लिए आप जा सकते हैं स्ट्रेट अवे, क्योंकि कहीं ना कहीं सैमसंग की वॉच 4 classic LTE बहुत ज़्यादा आपकी कह सकते हो लॉन्ग टर्म के लिए चलेगी। दूसरा ये भी है कि मतलब सॉफ्टवेयर सपोर्ट के साथ साथ एंड्रॉयड वियर का सपोर्ट मिल जाता है पूरा का पूरा, Esim शेयरिंग का ऑप्शन देखने को मिलता है, फ़ोन में जो सिम चलेगी एग्जिस्टिंग सिम को आप शेयर भी कर सकते हो, तो ये काफ़ी अच्छा है सैमसंग की वॉच में। तो गाइज स्ट्रेट अवे अगर आपको मतलब थोड़े से पैसे और एक्स्ट्रा लगा सकते हो तो आप जा सकते हैं सैमसंग की watch four classic LTE, offer offer पे वॉच चली जाती है, दस हज़ार रुपये के प्राइस ब्रैकेट में चली जाती है। तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, तो आप जाके चेक ऑन कर सकते हो। तो चलिए स्टार्ट करते हैं boat की lunar pro LTE को आपको बाय करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए।
तो गाइस साथ के साथ यहाँ पे boat की एक वॉच आने वाली है lunar pro LTE, इसके बारे में बहुत सारे प्रीव्यूज़ में ऑलरेडी बना चुका हूँ। तो गाइस ये भी अच्छे से ज़ोरों शोरों से प्रचार कर रहे हैं अपनी वॉच का, boat की lunar pro LTE की, बट उतना ज़्यादा हाइप नहीं है जितना फायरबोल्ट की वॉच का है। अब गाइज़ यहाँ पे मैं कुछ चीज़ें बताऊँगा इस वॉच के बारे में जो आपको इसको लेने से इनकार कर देंगे, मतलब आप इस वॉच को प्रेफर नहीं करोगे। तो दिल थाम के बैठ जाइए, देखते हैं यहाँ पे क्या चीज़ें मैं बताने वाला हूँ आप सभी को। एंड पहली बार अगर आप चैनल पे आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो straight away, bell icon call कर दो। साथ में आप हमारे techpoke चैनल को भी टेलीग्राम पे ज्वाइन कर सकते हो, जहाँ पे हम बहुत ही कमाल के डील डालते रहते हैं। लो प्राइस लिंक आपको बेस्ट प्रोडक्ट में मिलती रहती है। हाल फिलहाल में कौन सी वॉच लॉन्च हुई थी? noise की वोयाज वॉच, आपको तो पता ही है, ओवर बजट वॉच थी मैं कहूँगा। हाँ, noise की वोयाज वॉच बजट से भी ऊपर कर दिया था उन्होंने, जो कि लॉन्च होनी थी पाँच हज़ार रुपये के प्राइस ब्रैकेट में। और मेरे को ऐसा लगता है कि boat की lunar pro LTE भी फोर ट्रिपल नाइन रुपीज़ में लॉन्च होती तो मार्केट को तहस नहस कर सकती थी, बट यहाँ पे noise इस वॉच को दस हज़ार रुपये तक के प्राइस ब्रैकेट में बेचेगा। I think यहाँ पे जो लॉन्च ऑफर पे आपको कुछ डिस्काउंट मिल सकता है अराउंड हज़ार रुपये का, तो हो जाएगा नौ सौ रुपये, वो मतलब नौ हज़ार रुपये, <laughs> नौ सौ में तो होगी तो कोई भी बाय कर लेगा, कोई भी कूद पड़ेगा बाय करने के लिए, तब तो और कोई वॉच नज़र ही नहीं आएगी। बट नौ हज़ार रुपये तक के प्राइस ब्रैकेट में देखने को मिल सकती है। सेम वोयाज वाला ही सीन आपको देखने को मिलेगा। Esim का सपोर्ट अलग से Esim आपको लेनी पड़ेगी, या आपको एग्जिस्टिंग जो सिम है आपको Esim में पोर्ट करानी पड़ेगी। बट एग्जिस्टिंग सिम को पोर्ट कराओगे तो अलग से ये जो बंडल ऑफर है उसको आप ग्रैब नहीं कर पाओगे। तो एक्सक्लूसिव ऑफर जियो के साथ आपको मिलेगा। होगा क्या कि आपके जो बॉक्स में इटसेल्फ, आप जो बॉक्स आपको मिलेगा वॉच का, उसी बॉक्स में आपको एक कुछ कोड सा होगा उस या क्यूआर कोड होगा, उसको स्कैन करना पड़ेगा। उस उसको स्कैन करने के बाद आपके वॉच में Esim आपका एक्टिवेट हो जाएगा। Esim एक्टिवेट होने में छः से बारह घंटे या चौदह घंटे लग जाते हैं और Esim एक्टिवेट होने के बाद आप वॉच से कॉल कर पाओगे। इससे अच्छी बात यह है कि इस वॉच को एज अ ब्लूटूथ डिवाइस की तरह भी यूज़ कर सकते हो, मतलब ब्लूटूथ वॉच की तरह भी यूज़ कर सकते हो। तो टिपिकल जैसे कि अगर आपको normal fitness Bluetooth calling watch की तरह यूज़ करना है इस वॉच को, तो उसको उसकी तरह भी यूज़ कर सकते हो, जो कि Noisefit Voyage में नहीं था। तो ये इसमें प्लस पॉइंट है। बट अगर इसमें डाटा शेयरिंग का ऑप्शन होता, मतलब फ़ोन से डाटा, फ़ोन से जो सिम शेयरिंग का ऑप्शन होता तो काफ़ी बेटर था, वो इसके अंदर मिसिंग है। तो वो भी एक बहुत बड़ा इसका फ्लॉ बन जाता है, बहुत बड़ा डाउन साइड बन जाता है। एंड सेकंड इसका थिंग मैं बताना चाहता हूँ, यहाँ पे यूआई जो है इसका, ये पुराना वाला जो boat की वॉचेज जो मिलता है आपको ल्यूनर प्रो कनेक्ट या ल्यूनर कनेक्ट प्लस वाली जो वॉचेज़ हैं उन सब में जो मिलता है सेम वही वाला आपको यूआई इसमें देखने को मिलने वाला है। थोड़ा सा लैग करेगा। एंड यहाँ पे एंड्रॉयड इकोसिस्टम तो है ही नहीं बिल्कुल भी, तो यहाँ पे यूआई आपको पुराना वाला मिलने वाला है। थर्ड इसका नेगेटिव पॉइंट है, इसमें कोई भी एंड्रॉयड इकोसिस्टम नहीं है, मतलब इसमें ना ही एंड्रॉयड वियर है, ना ही आपका ऑपरेटिंग सिस्टम जिसकी फायरबोल्ट की वॉच की तरह इसमें ऐसा कुछ भी नहीं है। तो आपने सही सुना, यस, इसमें फायरबोल्ट की वॉच की तरह ऑपरेटिंग सिस्टम भी नहीं है, इसमें नॉर्मल सा lite os दिया गया है जो कि मतलब boat का ही डिज़ाइन वाला है। तो ये है कहीं ना कहीं। और फोर्थ इसका नेगेटिव पॉइंट यही है कि मतलब यहाँ पे बस एक सिम एडेड एडवांटेज दे दी गई है बस, और कुछ ऐसा सच नहीं है। तो फोर्थ में एक चीज़ और जोड़ना चाहूँगा, यहाँ पे बैटरी कैपेसिटी, इसमें 480 के अराउंड बैटरी कैपेसिटी यूज़ करेगी, 480 टू 500 एम एच कैपेसिटी, जो कि इसको रन टाइम ठीक ठाक दे देगी, but not the best one. अगर मैं noise की वॉयज वॉच से कंपेयर करूँ तो noise की वॉयज वॉच में इससे बेटर आपको बैटरी बैकअप मिलेगा। तो डेफिनेटली अगर noise की वॉयज वॉच से अगर मैं कंपेयर करूँ इस वॉच को कि कौन सी वॉच बाय करनी चाहिए, ये या noise की वॉयज, तो मैं कहूँगा इन दोनों में से आपको बाय करनी चाहिए फायरबोल्ट की Dream watch. Fireboltt की Dream watch बीच में कहाँ से आ गई? तो गाइस वो आपको बहुत ज़्यादा वैल्यू फॉर मनी प्रोवाइड हो रही है। पता है कितने मिलेगी आपको फायरबोल्ट की Dream watch? पचपन सौ रुपये के प्राइस ब्रैकेट में। ये आपने सही सुना, एक किलर लूट डील पे हो जाएगी पचपन सौ रुपये के प्राइस ब्रैकेट में। दो जी बी सोलह जी बी स्टोरेज और दो जी बी रैम और ऑपरेटिंग सिस्टम पूरा एंड्रॉयड, रिस्ट फ़ोन की तरह यूज़ कर सकते हो। फिजिकल आप नैनो सिम डाल सकते हो, बट ना ही इस boat में वॉच में आप नैनो सिम डाल सकते हो, ना ही आप Noisefit की वॉयज वॉच में डाल सकते हो। तो गाइस ये ये कुछ नेगेटिव चीज़ें हैं, चाहे boat की वॉच ले लो चाहे noise की वॉच, तो दोनों ही यहाँ पे लिमिटेड फंक्शंस के साथ आती हैं, लिमिटेड फीचर्स के साथ देखने को मिलती हैं। बट एक काम boat ने और noise ने बहुत तगड़ा किया जो फायरबोल्ट भी नहीं कर पाया, वो है एमोलेड डिस्प्ले। एमोलेड डिस्प्ले दे दी दोनों में ही, boat की lunar pro LTE और इवन Noisefit Voyage, दोनों में ही एमोलेड डिस्प्ले मिलती है। बट ये है कि पर्सनल प्रेफरेंस पे भी डिपेंड करता है। बहुत सारे लोगों को राउंड डायल वॉचेस पसंद आती है, बहुत सारे लोगों को स्क्वायर डायल पसंद आती है, तो जो फायरबोल्ट की ड्रीम है वो स्क्वायर डायल है और एप्पल की वॉच का तो हर कोई फ़ैन है ही, तो फायरबोल्ट ने एप्पल की वॉच को ही रिजेंबल कर दिया, कॉपी कर दिया और आपके सामने Fireboltt Dream नाम से ला दी। तो यहाँ पे एक एडवांटेज और आ गई कि लोग एप्पल की वॉच समझ के उसको लेंगे डेफिनेटली यहाँ पे, क्योंकि एप्पल का क्रेज़ तो कभी जाने वाला नहीं है, ऑब्वियस सी बात है। आज भी एप्पल के एयरपॉड्स, आज भी एप्पल के जो वॉचेज़ हैं उसके लिए लोग दीवाने हैं, एप्पल के फ़ोन से एक स्टेटस सिंबल है। तो उस तरीके से यहाँ पे कहीं ना कहीं फायरबोल्ट ने उसका भी एडवांटेज ले लिया। तो यहाँ पे कहीं ना कहीं इन दोनों से noise और boat की वॉच साइड ही हो गई है एकदम, मतलब हाइप ही नहीं है बिल्कुल ही मार्केट में। और मार्केट बहुत ज़्यादा कह सकते हो क्लटर्ड है एक तो कंपटीशन की वजह से, बट यहाँ पे फायरबोल्ट जिस प्राइस ब्रैकेट में एग्रेसिव प्राइसिंग रख रहा है वॉचेज़ की अपनी, तो इन सब जो ब्रांड्स को साइड ही कर दे रहा है स्ट्रेट अवे। तो देखते हैं यहाँ पे क्या पता Fireboltt Dream का कोई प्लस या प्रो वर्जन आए जो एमोलेड डिस्प्ले के साथ आए, फ्यूचर के लिए उन्होंने बचा के रखा हो हुकुम का एक का, तो देखते हैं। वैसे फ़िलहाल अभी का तो किंग फायरबोल्ट क्या Fireboltt Dream ही है फ़िलहाल तो। एंड स्टे ट्यून रहिएगा। वैसे boat की lunar pro L T watch decent है but not the best one. तो मिलते हैं आप सभी से अगली वीडियो में, टिल then bye bye.